Pulwama हमले के बाद भारत और अंतर्राष्ट्रीय दबाव के चलते पाकिस्तान सरकार ने गुरुवार को 2008 मुंबई हमले के Mastermind हाफिज सईद के संगठन Jamaat-ud-Dawa और फलाह इंसानियत पर प्रतिबंध लगा दिया। यह फैसला पाकिस्तानी प्रधानमंत्री Imran Khan की अध्यक्षता में हुई राष्ट्रीय सुरक्षा समिति की बैठक में लिया गया। Imran ने अन्य सभी आतंकी संगठनों के खिलाफ भी कार्यवाही तेज करने के निर्देश दिए। Imran ने अन्य आतंकी संगठनों के खिलाफ भी कार्यवाही के आदेश दिए। प्रधानमंत्री कार्यालय में हुई इस बैठक में Pulwama हमले और इसके बाद बनी स्थिति पर चर्चा हुई। इसमें अहम विभागों के मंत्री, सेना प्रमुख General Kamar Bajwa, खुफिया एजेंसियों के प्रमुख और सुरक्षा अधिकारी मौजूद थे। बैठक में Imran Khan ने गृह मंत्रालय और सुरक्षा अधिकारियों को आतंकी संगठनों पर तुरंत कार्रवाई करने के आदेश दिए। उन्होंने कहा कि हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि देश आतंकियों के हाथों की कठपुतली न बन जाए। Jamaat-ud-Dawa मुंबई हमलों का जिम्मेदार। Jamaat-ud-Dawa Lashkar-e-Taiba का मुखौटा संगठन है। इसी संगठन ने भारत में मुंबई हमलों को अंजाम दिया था, जिसमें एक सौ छियासठ लोगों की जानें चली गई थीं। अमेरिका ने जून 2014 में Jamaat-ud-Dawa को आतंकी संगठन घोषित किया था। इसके चीफ हाफिज सईद को भी अमेरिका ने वैश्विक आतंकी घोषित कर रखा है। संयुक्त राष्ट्र के आतंकियों की सूची में भी हाफिज सईद का नाम है। Jamaat-ud-Dawa अपनी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए फलाह इंसानियत नाम के संगठन के जरिए फंड इकट्ठा करता है। दोनों संगठनों के पाकिस्तान में पचास हजार से ज्यादा सदस्य हैं। Jamaat-ud-Dawa के नेटवर्क में 300 से ज्यादा मदरसे हैं। भारत छीन चुका है एमएफआई का दर्जा। पाकिस्तान को अलग थलग करने की नीति के तहत भारत ने आर्थिक तौर पर उसकी कमर तोड़नी शुरू कर दी है। हमले के बाद भारत ने पाकिस्तान से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा छीन लिया था और वहां से आने वाले सामान पर ड्यूटी दो सौ परसेंट तक बढ़ा दी थी। गुरुवार को भारत ने पाकिस्तान की ओर जाने वाली तीन नदियों का पानी भी रोकने का फैसला किया।